ये हमारे SSC JE के PREVIOUSYEAR क्वेश्चंस की सीरीज़ और इसके अंदर हम क्वेश्चंस और CONCEPT दोनों एक साथ समझेंगे। तो ये चैप्टर है बेंडिंग स्ट्रेस इन बीम्स। इसके अंदर एक से लेकर तीस क्वेश्चन है। इन सबको हम क्वेश्चन को समझेंगे और इनके CONCEPT भी समझेंगे। तो सबसे पहले पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा है कि एम अपॉन ई आई क्या रिप्रेजेंट करता है। तो पहले इसको CONCEPT समझते हैं। तो ये समझो कि मान लो यहाँ पर हमारे पास बीम है, बीम है। बीम के ऊपर हमने कोई पी लोड लगाया जिसकी वजह से रिएक्शन आई और उस रिएक्शन की वजह से इसके उसमें इस बीम के ऊपर बेंडिंग मोमेंट आया। तो मान लो हमने यहाँ से किसी एक्स डिस्टेंस पे, एक्स छोड़ो, चलो हमने यहाँ पे क्रॉस सेक्शन देखा, ये ग्रीन वाला, और इसको हमने क्रॉस सेक्शन को यहाँ पे रख लिया। मतलब हम अगर जो इधर से देखेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा और यहाँ पे इस तरह से हमने दिखाया हुआ है, ए बी सी डी बिल्कुल इस तरह से है। तो इस लोड की वजह से बेंडिंग मोमेंट आया जिसकी वजह से इसके अंदर कंप्रेशन और टेंशन आएगी। ऊपर की साइड कंप्रेशन आती है, नीचे की साइड टेंशन। मतलब जब ऊपर ये ऐसे बैंड होगा इस तरह से, नीचे की साइड ऐसे बैंड होगा, तो जो ऊपर वाला जो इसका प्लेन है ये, ये इस तरह से कंप्रेस होगा, ये पूरा ऐसे कंप्रेस होगा, जिसकी वजह से इसकी लेंथ शॉर्ट हो जाएगी और जो नीचे वाला पार्ट होगा इस तरह से टेंसाइल फोर्स आएगी इसके अंदर और ये जो होगी इसकी लेंथ बढ़ जाएगी यहाँ पे। तो इसको हम अगर जो इस क्रॉस सेक्शन पे देखें तो जो इस पर फोर्स लगेगी वो कुछ इस तरह से लगेगी, जैसे ये है तो ए बी पे पॉइंट पे कंप्रेशन होगी ऐसे to the inside the plane और यहाँ पे आउटसाइड द प्लेन कुछ इस तरह से बाहर की साइड यहाँ पे टेंशन लगेगी, ऐसे बाहर निकलती हुई। और यहाँ से देखेंगे हम तो यहाँ पे इस तरह से टेंसाइल फोर्स लगेगी और यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स लगेगी। लेकिन अगर ऊपर कंप्रेशन है नीचे टेंशन है तो बीच में कहीं ना कहीं ऐसा पॉइंट होगा जिस पे ना कंप्रेशन होगा ना टेंशन होगा, वही होगा पॉइंट जहाँ पे जीरो स्ट्रेन होगी। तो जैसे ये है, तो हम ये जो ये जो देख रहे हैं हम ये ये जो है ये प्लेन है न्यूट्रल एक्सिस का, मतलब यहाँ पे कोई भी स्ट्रेन नहीं है। और ये जो ये लाइन है ये है न्यूट्रल एक्सिस, ये वाली। तो मतलब इस लाइन पे यहाँ पे कोई भी स्ट्रेन नहीं है, ना भी यहाँ पे कोई कंप्रेसिव स्ट्रेन है ना टेंसाइल स्ट्रेन है। अगर हम देखें कंप्रेसिव स्ट्रेस यहाँ पे इस तरह से लग रही है तो कंप्रेसिव स्ट्रेस कुछ इतनी होगी, और यहाँ पे टेंसाइल स्ट्रेस है जो इतनी लग रही है वो मान लो यहाँ पे इतनी होगी, और यहाँ पे हो रही है ज़ीरो। और हम इसको डेराइव करते हैं कि ये जो इसके ऊपर स्ट्रेस होती है वो लीनियर होती है, तो हम इसको ऐसे जोड़ देते हैं, तो ये हो गया सिग्मा यहाँ पे। अच्छा, अब इससे हम एक फ्लेक्सचर फॉर्मूला डेवलप करते हैं, उसका वो, वो होता है M upon I is equal to sigma upon Y is equal to E upon R. अभी डेराइव नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन सोल्व करने हैं बहुत सारे। हम इसके अंदर देखेंगे कि इनका क्या क्या मतलब होता है, ताकि आप क्वेश्चन और न्यूमेरिकल सोल्व कर सको, प्लस कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी कर सको। एम क्या है, मान लो इस पॉइंट पे हम इस मतलब इस सेक्शन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। इस सेक्शन को निकाल के हमने यहाँ रखा और ये है सेक्शन, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम इस सेक्शन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे पहले एम निकालेंगे। एम निकालना आता है, यहाँ पे पी है तो यहाँ पे लोड आएगा पी बाई टू, ठीक है, पी बाई टू मान लो सेंटर पे लगा हुआ था। अब इस जगह पे यहाँ पे मोमेंट क्या होगा इस सेक्शन पे, तो पी बाई टू इंटू ये एक्स डिस्टेंस है, तो यहाँ पे मोमेंट आ गया। चलो मोमेंट हमें निकालना देख लिया। सिग्मा क्या है, सिग्मा क्या है कि यहाँ से ये जो न्यूट्रल एक्सिस है, न्यूट्रल एक्सिस है तो न्यूट्रल एक्सिस से किसी भी जगह पे हमें देखना है, मान लो एक्स एक्सट्रीम पे देखना है हमें वाई, ठीक है, इस जगह पे देखना है तो यहाँ पे सिग्मा कितना है इतना। अच्छा अगर जो हमें यहाँ पे देखना हुआ तो सिग्मा कितना है इतना, तो सिग्मा हमें हमने देख लिया सिग्मा क्या है। वाई क्या है, वाई है न्यूट्रल एक्सिस से हमें जिस जगह पे भी सिग्मा देखना है, यहाँ पे सिग्मा देखना है तो ये हो जाएगा बिल्कुल ये है। मान लो टोटल डी हुआ तो यहाँ पे पहुँचेंगे तो डी बाई टू रखेंगे हम वाई की वैल्यू, तो ऐसी वाई की वैल्यू चेंज होती रहेगी। यहाँ पे इस जगह पे वाई is equal to zero होगा और वाई is equal to zero होगा तो वहाँ पे सिग्मा भी जीरो होगा, हमें यहाँ पे देखने में मिल रहा है अभी। तो वाई वाई हो गया। आई क्या होगा कि न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो यहाँ पे आई की वैल्यू रखेंगे। जैसे यहाँ पे रेक्टेंगल है, इसका न्यूट्रल एक्सिस ये है और मान लो बिल्कुल सेंटर पे है तो ये बी है ये डी है, तो ये होगा B D cube by twelve. मान लो सर्कल है, उसका न्यूट्रल एक्सिस बिल्कुल बीचों में बीच से जा रहा है और इसका जो डायमीटर है डी, तो इसका जो आई होगा, आई की वैल्यू होगी वो होगी पाई बाई डी की पावर फोर अपॉन सिक्सटी फोर इसके अबाउट, अगर न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट ये बैंड होगा तो। आगे चलते हैं ई, ई क्या होगा, मॉडुलस, यंग्स मॉडुलस या फिर modulus of modulus of elasticity, ठीक है। ये मान लो स्टील हुआ तो इसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी अलग होगा, एल्यूमिनियम होगा तो अलग होगा, ठीक है। और आर क्या हुआ, आर को थोड़ा सा समझते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे लोड लगा जिसकी वजह से ये ऐसे बैंड हुआ। अब ये जो बैंड हुआ तो ये जो इसका जो कर्वेचर है, अब देखो अगर इसको आप ऐसे करके इसको कंप्लीट कर दोगे सर्कल को, मान लो आपने सर्कल को कंप्लीट कर दिया इसको, तो सेंटर से यहाँ से यहाँ तक की, इसके सेंटर से यहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी ये होगा आर, इसको कहेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। अच्छा, और जो ये मोड़ा, ठीक है, इसको कहेंगे कर्वेचर। समझते हैं इसको। जैसे मान लो एक बीम है जो इस तरह से मुड़ा इतना, और एक बीम है जो इतना मुड़ा, ठीक है, तो कर्वेचर किसका ज़्यादा है? कर्वेचर मतलब कितना ज़्यादा मुड़ा हुआ है, कितना ज़्यादा बैंड हुआ है। तो देखो यहाँ पे कर्वेचर ज़्यादा आ रहा है, ज़्यादा बैंड है, यहाँ पे कम आ रहा है। अच्छा, कर्वेचर जो होता है रेडियस का इन्वर्स होता है, तो आप देख सकते हो इसको सर्कल को जब कंप्लीट करोगे आप तो इसकी रेडियस आई इतनी और इसकी रेडियस आएगी बहुत ज़्यादा। तो हमें यहाँ पे देखने में पता चल रहा है कि जिसका रेडियस कम है उसका कर्वेचर ज़्यादा है और जिसका रेडियस ज़्यादा है उसका कर्वेचर कम है। इतनी बात समझ में आई। तो हम हमें ये फॉर्मूला समझ में आ गया। अब क्वेश्चन करते हैं जो क्वेश्चन हमें दिया था। हमसे पूछा था कि एम अपॉन ई आई क्या होता है। तो अभी हमने देखा M upon I sigma upon Y E upon R. तो M upon E I, E I इधर आएगा तो यहाँ पे बचेगा वन अपॉन आर. आर था रेडियस ऑफ कर्वेचर और वन अपॉन आर था कर्वेचर। अभी हमने देखा था कर्वेचर और रेडियस ऑफ कर्वेचर में रिलेशन। तो वन अपॉन आर जो होता है एम अपॉन आई, तो यहाँ से देखो एम अपॉन ई आई जो होगा वन अपॉन आर होगा और ये है कर्वेचर, ये कितना ज़्यादा मुड़ा हुआ है इसको कहेंगे कर्वेचर। यही है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा बेंडिंग क्वेश्चन बता दो, तो सिंपल बता सकते हैं M upon I sigma upon Y E upon R. Next question इसके बाद है कि for a beam the term M upon E I, अभी देखा था कर्वेचर है। Next question, next question is bending stress prismatic beam में क्या होता है। तो इसके अंदर हम देखेंगे, देखो M upon I sigma upon Y E upon R था, ठीक है। इसने पूछा बेंडिंग स्ट्रेस सिग्मा, तो सिग्मा अपॉन वाई था, तो M upon I sigma upon Y, Y इधर जाएगा तो sigma is equal to M Y upon I, तो बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियस ऑफ फ्लेक्सचरल रिजिडिटी का रेशो बता दो, अगर बीम का क्रॉस सेक्शन पहले ये है फिर ये है। अब रेशो ऑफ पहले फ्लेक्सचरल रिजिडिटी क्या होती है वो देख लेते हैं। अब समझते हैं फ्लेक्सचरल रिजिडिटी क्या होता है। मान लो हमारे पास दो बीम है, मान लो एक बीम है ये और दूसरा बीम है हमारे पास ये। अब जो ये डिफ्लेक्ट किया, मान लो ये डिफ्लेक्ट किया ऐसे और ये डिफ्लेक्ट किया कुछ ऐसे। फ्लेक्चरल रिजिडिटी का मतलब फ्लेक्चरल मतलब बेंडिंग के अंदर कितना वो रिजिड है। रिजिड ज़्यादा होगा तो बेंड नहीं करेगा। तो यहाँ पे आपको देखने में पता चल रहा है कि जो ये वाला बीम है वो ज़्यादा रिजिड है, ठीक है, ये बीम ज़्यादा रिजिड है, ये है कम रिजिड। तो यहाँ पे देखो कि जिसके अंदर कर्वेचर ज़्यादा आ रहा है वो रिजिड कम है, तो curvature is inversely proportional to rigidity, ठीक है, इतना हमने समझ लिया। अब ज़रा फॉर्मूले में आते हैं अपने कि M upon I is equal to E upon R. यहाँ से one upon R is equal to one upon E I, अगर जो एम को हम सेम मान लें। और अभी हमने देखा था वन अपॉन आर को ही हम कर्वेचर बोलते हैं, तो curvature is inversely proportional to E I और curvature is inversely proportional to rigidity. तो यहाँ पे हम सिंपली ये बोल सकते हैं कि जो ई आई है वो हमारी रिजिडिटी है, तो मतलब जितना ई, जितना ज़्यादा ई होगा, जितना ज़्यादा आई होगा, उतनी ज़्यादा उसकी रिजिडिटी होगी और उतना ही कम उसका कर्वेचर होगा। मतलब ये बीम ज़्यादा कर, ज़्यादा ज़्यादा रिजिडिटी वाला है। तो हमसे पूछा था इन दोनों बीम में से कौन सा ज़्यादा फ्लेक्चर रिजिड है। ना ना ये नहीं पूछा था, हमसे पूछा था रेशो क्या है। तो देखते हैं रेशो। तो हमसे इन दोनों का रेशो पूछा है। तो देखो ई तो दोनों के केस में सेम है क्योंकि मटेरियल सेम है। अब आई की बात करते हैं, इसका आई क्या होगा, B D cube by twelve, B D cube by twelve. इसका आई क्या होगा, B into two D cube का होल क्यूब, टू डी का होल क्यूब अपॉन ट्वेल्व। तो बी इंटू टू डी का होल क्यूब ट्वेल्व, ट्वेल्व से ट्वेल्व सबसे गया तो वन अपॉन टू की पावर थ्री मतलब वन अपॉन एट, ये होगा इसका आंसर। तो C one upon eight is answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर जो क्रॉस सेक्शन सर्कुलर है एक बीम का और दूसरे का स्क्वायर है और दोनों का एरिया सेम है तो कौन सी स्टेटमेंट सही होगी। तो चार स्टेटमेंट हमें दी हुई है कि दोनों का सेक्शन ऐसा होने की वजह से दोनों इकोनॉमिकल ही होंगे, एक इकोनॉमिकल होगा दूसरा नहीं होगा। तो इसको देखते हैं इकोनॉमिकल कैसे देखते हैं हम। तो फिर से अपने फॉर्मूले पे आ जाते हैं, flexural formula M upon I sigma upon Y E upon R, ठीक है। मान लो पी लोड लगा दोनों ही क्रॉस सेक्शन के अंदर, तो किसी भी पॉइंट पे मान लो यहाँ से वन मीटर की दूरी पे और यहाँ पे वन मीटर की दूरी पे, दोनों ही क्रॉस सेक्शन में जो बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आएगी वो सेम आएगी, वो क्रॉस सेक्शन पे डिपेंड नहीं करेगी। मान लो एम तो दोनों में सेम है। आगे चलते हैं, इस बेंडिंग मोमेंट की वजह से इस क्रॉस सेक्शन पे अगर यहाँ पे एक क्रॉस सेक्शन देखें दोनों ही केस में एक ही जगह पे, तो यहाँ पे जो बेंडिंग स्ट्रेस आएगी वो कुछ इस तरह से आएगी और यहाँ पे जो बेंडिंग स्ट्रेस आएगी इस सर्कल में कुछ इस तरह से आएगी। यहाँ पे सिग्मा वन होगा, यहाँ पे होगा सिग्मा टू। अब जो हमारा मटेरियल होता है, मान लो जैसे स्टील है, तो उसकी एक यील्डिंग स्ट्रेस होती है, उसके ऊपर अगर जो वो स्ट्रेस चलेगा तो ये फेल हो सकता है, यील्ड हो सकता है। तो मान लो ये जो सिग्मा टू है, जब तक वो सिग्मा वाई से कम है तब तक ठीक है, लेकिन ये सिग्मा वाई से ऊपर चला गया तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो अब इसी से ही देखेंगे हम कि कौन सा इकोनॉमिकल है। तो इसी फैक्ट का यूज़ करते हैं। मान लो M is equal to sigma I upon Y, इसको हमने इधर भेज दिया। देखो सिग्मा जो है हमें निकालना है इस जगह पे दोनों ही केस में। मान लो वन मीटर दूरी पे जो हमने क्रॉस सेक्शन लिया, ठीक है, दोनों ही केस में, उसमें हमें यहाँ पे सिग्मा देखना है किसमें कितना आ रहा है, ठीक है। मान लो पी लोड पे जब यहाँ पे सिग्मा वन आया वो आया दस, ठीक है, और यहाँ पे पी लोड की वजह से यहाँ पे जो सिग्मा आया वो आया कितना, मान लो ये आया पंद्रह। तो इसको ये समझो कि मान लो यूनिट लोड की वजह से यहाँ पे दस आया और यहाँ पे यूनिट लोड की वजह से यहाँ पे पंद्रह आया, तो दिक्कत क्या हुई कि एक लोड लगाने से यहाँ पे दस आ रहा है और उसी लोड लगाने से यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब यह है कि ये थोड़ा इनएफिशिएंट है। उसको ऐसे भी देख लो, मान लो सिग्मा मैक्स की वैल्यू बारह है, ठीक है, तो वन लगाने पे यहाँ पे दस आया तो अभी बारह अभी ये नहीं पहुँचा, मतलब ये अभी हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वन लगाने पे अगर यहाँ पे बारह था सिग्मा और ये अभी पंद्रह पहुँच चुकी है इसके अंदर स्ट्रेस, तो मतलब ये फेल हो सकता है। तो मतलब हम यहाँ पे वन नहीं लगा सकते, हमें कम लगाना पड़ेगा लोड, या तो हमें लोड कम लगाना पड़ेगा या फिर इसका क्रॉस सेक्शन हमें बढ़ाना पड़ेगा। सिंपल सी बात यह है कि जिसके अंदर सिग्मा ज़्यादा आ गया, ठीक है, उसका उसके अंदर स्ट्रेस ज़्यादा आ गई, सेम लोड लगाने पे स्ट्रेस ज़्यादा आ रही है, तो मतलब इनएफिशिएंट है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, हम यहाँ देख रहे हैं कि सिग्मा जिसके अंदर ज़्यादा आ रहा है उसका आई अपॉन वाई कम होगा, या फिर इसको दूसरी बात तरह समझे कि आई अपॉन वाई जिसका ज़्यादा होगा उस केस में सिग्मा की वैल्यू कम आएगी सेम लोड पे, ठीक है। ये कैसे हुआ, क्योंकि एम कांस्टेंट है दोनों ही केस में, एम डिपेंड नहीं कर रहा है, तो आई अपॉन वाई जिसका ज़्यादा होगा उसकी सिग्मा कम होगी, ठीक है, और वो ज़्यादा एफिशिएंट होगा ताकि हम उस पर और एम लगा सकें। तो हम यहाँ पे देखेंगे आई अपॉन वाई किसका ज़्यादा है, तो देखते हैं दोनों ही केस में आई ऑफ सर्कल कितना होगा, pi by sixty four D की पावर फोर, उसका वाई कितना होगा, मान लो एक्सट्रीम पे देख रहे हैं तो वाई की वैल्यू होगी डी बाई टू, तो हमारे पास ये आ जाएगा pi by thirty two D cube. ऐसी I upon Y of square क्या होगा, तो यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट अगर देखेंगे तो B D cube by twelve होता है, तो बी इसका एस ही है और इसकी जो साइड है वो भी एस है, तो एस इंटू एस क्यूब मतलब एस की पावर फोर बाई ट्वेल्व, और जो इसका वाई होगा ये कितना होगा, S by two, S by two, तो ये जाएगा एस क्यूब बाई सिक्स। तो आई अपॉन वाई ये है, ये है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दोनों का क्रॉस सेक्शन का एरिया जो है सेम है, तो इसका मतलब इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया कितना होगा, pi by pi by four D square, ये बराबर है किसके, एस स्क्वायर के। अब यहाँ पे हम एस की वैल्यू अगर जो हम ये डाल देंगे पाई बाई फोर डी, ठीक है, इस जगह पे, ठीक है, और हम इसका रेशो लेंगे I upon Y of square और I upon Y of circle, अगर इन दोनों का रेश, रेशो ले लेंगे हम एस की वैल्यू डी, डी की टर्म में डालने के बाद, तो हमारे पास वैल्यू आती है, तो ये वैल्यू हमारे पास आती है वन पॉइंट वन एट। इसका साफ साफ मतलब है कि जो स्क्वायर का आई अपॉन वाई की वैल्यू है वो सर्कल से ज़्यादा है। इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि अगर आई अपॉन वाई की वैल्यू ज़्यादा है तो उसके अंदर सिग्मा की वैल्यू कम होगी, तो मतलब जो हमारा स्क्वायर है वो ज़्यादा इकोनॉमिकल होगा हमारा सर्कुलर क्रॉस सेक्शन से।
तो इसका आंसर डी बिल्कुल सही है, square cross section is more economical. अच्छा, इसमें पूछा है कि both section are equally stiff, अगर जो ये बोला है तो इक्वली स्टिफ को आप मान लो इक्वली रिजिड, तो ई अप ई इंटू आई की वैल्यू देखेंगे दोनों के केस में, और आई की वैल्यू दोनों के केस में अलग अलग है, तो इक्वली स्टिफ नहीं हो सकते वो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक बीम है जिसके अंदर गिवन स्ट्रेस, मतलब स्ट्रेस दोनों में सेम है, और उस बीम के क्रॉस सेक्शन को, स्क्वायर के क्रॉस सेक्शन को पहले हमने हॉरिजॉन्टल रख दिया और फिर रख दिया डायगोनल की तरह। अभी देखते हैं कैसे रख दिया। तो दोनों के केस में हम, हमें बताना है मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का रेशो। तो ये देखते हैं पहले मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या है। तो फिर से अपने फ्लेक्सचरल फॉर्मूला पे आ जाते हैं, ये हमने लिख दिया। तो हम यहाँ देख लेंगे M is equal to sigma I upon Y. इसमें साफ साफ पता चल रहा है जिसकी आई अपॉन वाई ज़्यादा है उसके ऊपर हम ज़्यादा मोमेंट लगा सकते हैं। सिग्मा कांस्टेंट है, सिग्मा की वैल्यू सेम दे रखी है दोनों केस में, तो जिस केस में आई अपॉन वाई की वैल्यू ज़्यादा है उस केस में हम मोमेंट ज़्यादा लगा सकते हैं, मतलब उसका मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस उस केस में ज़्यादा है। गिवन केस में जो हमें दे रखा है वो क्या दे रखा है कि एक बीम है जिसका पहले उसको ऐसे रखा था क्रॉस सेक्शन और दूसरी दूसरी बारी में उसको ऐसे रखा है। तो इस केस में बताना है कि किस केस में, मतलब रेशो पूछा है उसके अंदर इसका और इसके मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं आई अपॉन वाई से। अच्छा, अब देख लो इसको सेक्शन मॉडुलस भी कहते हैं, इसको हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमसे डायरेक्टली पूछा है जेड ऑफ स्क्वायर और जेड ऑफ ये डायगोनल, इस तरह से रखा है, तो इनका जेड का रेशो निकाल दो। तो पहले तो जेड ऑफ स्क्वायर निकाल लेंगे, अभी हमने निकाला था तो आया था हमारे पास B D cube upon twelve, B और डी सेम है तो बी की पावर फोर अपॉन ट्वेल्व, और यहाँ से डिस्टेंस जो होगा ये होगा टोटल बी है तो ये बी बाई टू हो जाएगा, बी बाई टू, तो ये हो जाएगा बी क्यूब बाई सिक्स। अच्छा, जब ये होगा इसको देखते हैं कैसे निकलेगा। तो इसका आई अपॉन वाई निकालने के लिए हमें ये फैक्ट पता होना चाहिए कि जैसे ये है, ये दो ट्रायंगल से मिलके बना है, तो जो ट्रायंगल होता है उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अबाउट जो उसका सेंटर, उसका आई होता है वो होता है B D cube by thirty six, और जो ये, ये जो नीचे वाली इसकी साइड होती है इसके अबाउट होता है B D cube by twelve. तो B D cube by twelve आया एक का, तो दो का कितना आएगा B D cube by six. यहाँ पे बी होता है बेस ये और डी होता है ये। अब इसके हिसाब से देख लेते हैं इस पूरे का आई कितना आएगा, तो बी कितना है ये और डी कितना है ये, दोनों की वैल्यू निकाल लेते हैं। ये है 45 डिग्री, क्योंकि एक स्क्वायर है और ये बीच में डायगोनल है तो ये 45 डिग्री होगा। तो जो ये वाली साइड होगी, आ, ये, ये वाली साइड होगी, ये होगी B by root two, B by root two, और ये भी होगी बी बाई रूट टू, ठीक है। ऐसे ही बी बाई रूट टू ये भी हो जाएगी। तो ये देख लेते हैं एक बार, तो दोनों को बी बाई रूट टू को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा रूट टू बी। तो ये साइड हो गई रूट टू बी और ये हो गई बी बाई रूट टू। इसके अंदर वैल्यू पुट करते हैं B D cube by six में, बी कितना है ये रूट टू बी, डी कितना है depth B by root two, का होल क्यूब अपॉन सिक्स, ये हमारे पास आ जाता है। तो ये भी हमारे पास बी की पावर फोर बाई ट्वेल्व आ जाता है, मतलब साइड की पावर फोर अपॉन ट्वेल्व। अच्छा, जो हमारे पास स्क्वायर था उसका जब हमने आई निकाला था वो भी हमारे पास बी की पावर फोर बाई ट्वेल्व आता है। तो देखो आई तो दोनों का सेम आता है। अब बात आई जेड की, जेड अब जब हमने इसका निकाला था स्क्वायर का वो आया था बी क्यूब अपॉन सिक्स, इसका जेड निकालते हैं क्या आएगा, तो इसका आई तो हो गया बी की पावर फोर बाई ट्वेल्व, इसका वाई कितना हुआ यहाँ से न्यूट्रल एक्सिस से ये डिस्टेंस ये कितनी है बी बाई रूट टू, तो ये जाएगी बी बाई रूट टू, तो ये हमारे पास आ जाएगा B cube upon twelve root two ये। तो दोनों का रेशो देख लेते हैं, ये हमारे पास आएगा B cube upon six upon B cube root two upon twelve, six to जा ट्वेल्व, तो ये हमारे पास two B cube upon root two B cube, तो हमारे पास ये आ जाएगा रूट टू बी। तो मतलब जो स्क्वायर का जेड है वो ज़्यादा होगा, रूट टू टाइम्स होगा इससे। तो मतलब अगर जो हम बीम को इस तरह से रखेंगे, ठीक है, इस तरह से रखे दे, रखेंगे तो ज़्यादा एफिशिएंट होगा क्योंकि इसका जेड ज़्यादा है तो मोमेंट ज़्यादा आएगा। और अगर जो हम इस तरह से रख देंगे इसको बीम को तो वो कम ही लोड झेल पाएगा। तो इसका आंसर है रूट टू, तो बी आंसर आ गया इसका सेवेंथ का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछा है कि कर्वेचर को वन अपॉन आर को हम कैसे लिख सकते हैं डिफरेंशियल फॉर्म में, तो आपको याद रखना पड़ेगा ये वन अपॉन आर को हम लिख सकते हैं D square Y by D X square upon D Y by D X का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। ठीक है, सही से याद नहीं, फिर से लिखते हैं one upon R is equal to D square Y by D X square X square upon one plus D Y by D X का होल स्क्वायर की power, oh sorry D Y by D X का होल स्क्वायर की पावर बाहर थ्री बाई टू। ठीक है, इसको याद कर लेना, ये डायरेक्टली पूछा जाता है डिफरेंशियल इक्वेशन में, मैथ्स में पढ़ते हैं हम ये। तो इसका आंसर है ये D square Y by D X square upon one plus D Y by D X का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, बी इसका आंसर होगा, डायरेक्टली याद रखना है इसको। Next question, section, in a section undergoing pure bending the the neutral surface is subjected to. हमने बताया था जो न्यूट्रल सरफेस होता है उस पर ना कंप्रेशन होता है ना टेंशन होता है, तो इसका आंसर है जीरो स्ट्रेन। प्योर बेंडिंग का मतलब यह है कि उसके ऊपर सिर्फ बेंडिंग लग रही है, उसके ऊपर शेयर स्ट्रेस नहीं आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसा बीम जिसकी लेंथ सेम है, मटेरियल सेम है, उसके ऊपर मैक्सिमम लोड हम लगा सकते हैं फ्लेक्जर में, कब? जब उसकी डेप्थ सबसे ज़्यादा हो, जब उसका एरिया सबसे ज़्यादा हो, जब उसका सेक्शन मॉडुलस सबसे ज़्यादा हो, जब उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा हो। तो इसका आंसर हमने देखा था M upon I is equal to sigma upon Y. ठीक है, तो हमें पता चला था M is equal to sigma I upon Y. ठीक है, तो हमने देखा था कि जो मटेरियल सेम है तो मोमेंट हम तब ज़्यादा लगा सकते हैं जब आई अपॉन वाई की वैल्यू ज़्यादा हो, मतलब डेप्थ की वैल्यू कम हो, आई की वैल्यू ज़्यादा हो। लेकिन इसको हम बोल सकते हैं कि जब जेड की वैल्यू ज़्यादा हो, वो दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। तो सिर्फ एक पूछा, मतलब सिर्फ एक के बारे में बताया गया है तो हम नहीं बता सकते, मतलब तो हम उसको आंसर नहीं टिक कर सकते, हमें देखना पड़ेगा जेड भी है क्या ऑप्शन में। तो मतलब डेप्थ ज़्यादा होगी, सही बात है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा हो तब भी होगा, आई उसका ज़्यादा होगा तब भी होगा, लेकिन सेक्शन मॉडुलस ज़्यादा सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एक अलग CONCEPT के ऊपर। इसमें बोला है कि एक, एक बीम है जिसके ऊपर बेंडिंग मोमेंट एम लगा हुआ है, ठीक है, जिसकी विड्थ जो कांस्टेंट दी हुई है, लेकिन उसके ऊपर यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ है पूरे बीम के ऊपर, तो उसकी डेप्थ का एम के साथ क्या रिलेशन होगा। तो इसको पहले CONCEPT को समझते हैं यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ के। अब, अब इक्वल स्ट्रेंथ के CONCEPT को समझने के लिए जरा इसे ऐसे समझते हैं। मान लो लोड लगा है यहाँ पे पी इस बीम के ऊपर, यहाँ पे रिएक्शन आई जिसकी वजह से ये जो बेंडिंग मोमेंट हुआ वो कुछ इस तरह से आया, मोमेंट डायग्राम बी एम डी। अब यहाँ पे देखते हैं इस क्रॉस सेक्शन को और इस क्रॉस सेक्शन को, यहाँ पे इस क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन को हमने देखा इधर और इस क्रॉस सेक्शन को देखा इधर। फ्लेक्सुरल फार्मूला यूज़ करते हैं अपना M upon I is equal to sigma upon Y, तो sigma is equal to M upon I into Y, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे जो सिग्मा आएगा वो कुछ ऐसे आना चाहिए। अब यहाँ पे समझते हैं इसको, sigma is equal to M upon I into Y. देखो इस जगह पे, इस जगह पे एम की वैल्यू जो है, एम की वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है, Y upon I, cross section same है, मान लो कांस्टेंट क्रॉस सेक्शन है, आई वाई भी सेम होगा आई भी सेम होगा, तो एम ज़्यादा है तो सिग्मा ज़्यादा आएगी, तो मतलब सिग्मा की वैल्यू आई यहाँ पे मान लो दस, ठीक है। इस क्रॉस सेक्शन की बात करते हैं आप, यहाँ पे जो सेम लोड पे जो मोमेंट है यहाँ पे इस जगह पे, वो इस जगह पे क्या है, मोमेंट कम है, तो यहाँ पे जो सिग्मा की वैल्यू आएगी sigma is equal to M upon I into Y, M हो गया कम तो सिग्मा की वैल्यू आएगी कम, तो मतलब इस क्रॉस सेक्शन पे जो सिग्मा की वैल्यू आएगी ये मान लो ये दस थी तो ये मान लो आठ आई, ऐसे ही इधर जाएंगे तो यहाँ पे और सिग्मा की वैल्यू आएगी छः। अब ये समझो कि अगर जो यहाँ पे सिग्मा की वैल्यू आठ आ रही है तो यहाँ पे इतना बड़ा क्रॉस सेक्शन बनाने की क्या ज़रूरत है, मतलब ये फ-, मतलब यहाँ पे एक्स्ट्रा मटेरियल लगा रखा है हमने, इसका मतलब सिंपल सी बात ये है। तो या तो हम क्या करें, इसकी विड्थ को कम कर दें या फिर इसकी डेप्थ को कम कर दें, तो क्या होगा, इसकी वैल्यू जो होगी आई अपॉन वाई की वैल्यू जो हो जाएगी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से टोटल वैल्यू बढ़ जाएगी, तो सिग्मा की वैल्यू ज़्यादा आ जाएगी। अब क्या करना है, मान लो सिग्मा की वैल्यू दस आई थी यहाँ पे, यहाँ पे कितनी थी आठ, तो हमने इसकी डेप्थ कम करी, ठीक है, मतलब जेड की वैल्यू कम कर दी, यहाँ पे जेड की वैल्यू कम कर दी तो आठ से नौ आ गया, ठीक है, और कम की तो दस आ गया, तो जैसे ही दस आ गया वहाँ पे रोक देंगे, तो मतलब यहाँ पे भी सिग्मा की वैल्यू अब दस हो गई। ऐसे यहाँ पे सिग्मा की वैल्यू क्या थी दस, अब ऐसे ही यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे थोड़ा और कम कर देंगे तो यहाँ पे सिग्मा की दस, तो मतलब देख, देखने पे पता चल रहा है कि यहाँ पे जो इसकी डेप्थ की वैल्यू है वो कम होती चली जा रही है और यहाँ पे वेरी कर रही है जैसे जैसे हम इधर से इधर जा रहे हैं। ऐसे बी के साथ देखेंगे कि अगर डेप्थ हम कांस्टेंट रख दें तो इधर की साइड बी को हम करते, कम करते चले जाएंगे, ऐसे टेपर्ड की फॉर्म में आ जाएगा। तो हमसे ये भी पूछा है कि एम और डी में क्या रिलेशन है। CONCEPT समझ में आ गया, आप कैलकुलेशन करते हैं।